आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने Redmi या फिर MI के फ़ोन में यहाँ पर किसी ऐप का डेटा क्लियर या फिर किसी ऐप का कैशे क्लियर करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाना है, यानी कि अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स के नाम से, तो यहाँ पर ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा सिस्टम ऐप सेटिंग्स और एक ऑप्शन आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स। तो यहाँ पर मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आप डायरेक्टली सेटिंग्स में ऊपर सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आपको सिंपली ऐप्स में जाकर ये ऑप्शन इजीली मिल जाएगा। तो इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन आ चुके हैं। अब यहाँ पर आपको जिस ऐप का डेटा क्लियर करना है या फिर क्लियर कैशे करना है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो जैसे कि यहाँ पर हम करेंगे व्हाट्सएप का डेटा क्लियर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें सर्च कर लेना होगा व्हाट्सएप को। तो ऊपर हम टाइप करके सर्च कर लेते हैं और व्हाट्सएप इस टाइप से मिल जाएगा। अब क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन आप देख सकते हैं नीचे क्लियर डेटा या फिर स्टोरेज पर क्लिक करके आपको इजीली क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर अगर क्लियर ऑल डेटा करना है तो इस पर क्लिक करके ओके करिए, या फिर अगर आपको ओनली कैशे क्लियर करना है तो इस पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। अगर आप किसी ऐसी ऐप का डेटा क्लियर करेंगे जिसमें आपकी आईडी क्रिएट करनी होती है, जैसे कि इंस्टाग्राम, फेसबुक, तो आपकी आईडी यहाँ पर लॉग आउट हो जाएगी, तो इस बात का आपको ध्यान देना है। तो इस तरह से आप किसी ऐप का डेटा क्लियर या फिर कैशे क्लियर कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।